तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जावा स्क्रिप्ट वाइल लूप के बारे में तो इसमें क्या होता है कि जो आपका ब्लॉक ओफ कोड है वो एक्जिक्यूट तभी होगा जब आपकी कंडिशन जो है वो ट्रू होगी तभी वो ब्लॉक ओफ कोड एक्जिक्यूट होगा अब वाइल लूप में क्या होता है वाइल लूप लूप त्रू अब ब्लॉक ओफ कोड एज लॉग एस लॉग एस तो दस पैसिफाइड कंडिशन इस ट्रू ठीक है जब कंडिशन आपकी ट्रू होगी जब तक ट्रू होगी तब तक वो ब्लॉक ओफ कोड जो है वो एक्जिक्यूट होगा ठीक है तो वाइल लूप का ये हमारे पास सिंटेक्स है वाइल फिर हमें यहाँ पे कंडिशन लिखनी पड़ेगी फिर ये ब्लॉक ओफ code जो है वो execute होगा ठीक है अब हमने आपर एक example लिया हुआ है in this following example the code in the loop will run over and again as long as variable i is less than 10 okay i जब तक less than 10 रहेगा जब तक ये block of code execute होगा इसका कहने का ये मतलब है कि while loop में जब तक आपकी condition false नहीं होगी न तब तक आपका code run होता रहेगा इतना याद रखना है syntax आपने यहाँ पर देखी लिया while लिखना पड़ता है फिर condition देनी पड़ती है हमें फिर हम अंदर brackets के अंदर block of code को लिखते हैं फिर आता है मार पास do while loop तो do while loop भी एक while loop का ही variant है ठीक है और यह loop जो है वो execute होगा जब होगा पहले तो यह condition को check करता है कि क्या condition जो हमें दे रखी है वो condition true है कि नहीं है अगर condition true है तो वो block of code execute होगा और इसमें हमें यह बात याद रखनी है do while loop में कि loop will execute the code block once only once ओके तो यह था हमारा do while loop बस इतना ही था इसमें while loop में आगे आने वाली वीडियो में हम और भी topics को cover करेंगे धीरे धीरे मैं सारे topics को javascript के cover कर रहा हूँ video short बना रहा हूँ ताकि आपको देखना easy रहे समझना easy रहे तो आप starting से लेके end तक सारी videos को follow करें देखे और comment section में अपना suggestion जरूर दे ताकि मैं और improvement कर सकूँ अके